जैसे जैसे हरियाना विधानसबा चुनाव नजदीक आ रहे हैं वैसे ही आए दिन नेताओं के अलग-अलग बेयान सियासत की सरगर्मियों को बढ़ा रहे हैं सत्ता दल भाजपा और विपक्षी दल कॉंग्रेस दोनों दलों के नेताओं की प्रतिक्रियां सुर्खियां बटोर रही हैं वहीं ताजा बेयान क्रिशी मंत्री कमरपाल गुर्जर का आया है जिन्नोंने पत्तरकारों से बातचीत करते हुए कॉंग्रेस पर जम कर निशाना साधा उन्होंने कहा कॉंग्रेस कोई भी नारा दे लेकिन प्रदेश में कॉंग्रेस की कोई अच्छी स्थिती नहीं है कुछ भी दे अगर वो नभे पार भी के दे तो क्या अरज है कुछ भी कर सकती कांगरस के कोई लक्षन इस प्रकार के है नहीं कि कुई अक्छी स्थिती हो जह हुए उनका आपस के अपराव है और चाहे जंता के वीच में लोग पेता की आप है मत्कीन है कुछ काई क्यों आपकी उच्छी कम कई लोग थाह करैंगे रक्षन को करतें करते हैं अब उनको पता चल गया कि भी पकाने वड़े लोग हैं और चाहे उनोंने ठका ठक पैसे देने की बात की तो लोगो भी पता चल गया को भी तुछ ओने वड़ा नहीं है तो जुहूट है वो जनता के सामने उजागर होगा तो आने वड़े टाइम में जो द्विदान सिवा ग आज फ़र जो काम है उस बेबी और उसमें से टाइम निकाल पिर जनता की कि बात सुने में और उसको जाना जन्रसपाय करना तो मैं समय सुछा तो हम बहुत महनत हो आज जो एक मुख्यों के चलने वड़े हैं वही देश को अके लेके जा सकते हैं जो लोग आपस भी एक नहीं है वो देश का क्या करें है वह तो अपने अपने स्वार्थ के लिए यहां रायती जो है और आश्ट्रित के लिए जब एक उसके करेंगे मेरे स्वार्थ होंगे तो प्रिट जो में जो नहीं है उसके लेका मुख्यों माझ जब आप रदू नहीं हो